20 जूलाई को 36 गड़ सरकार की गोधन या योजना को एक साल पूरा हो गया है इसी कड़ी में एक कारक्रम काय जुन किया गया जिसमें मुख्यमंतरी भुपेश बगेल ने योजना से जुड़े लोको और उनके काम की सरहना की है वहीं संबंद में पूर्व मुख्यमंतरी रमन सिह ने भुपेश सरकार पर निशाना साथा और कहा कि गोधन योजना केवल कागजों में है उन्होंने भुपेश सरकार को कई अन्न विश्यों पर भी आड़े हाथो लिया है एक साल आते आते अब गोवर्धन नियाई योजना और नरुवा गरुवा गुरुवा भारी जिस सब की पोल खुलने लगी है अब हालत यह है कि पूरे 36 गड़ में ना गोवर का प्रेमेंट हुआ है ना उसमें काम करने वाली स्वासायत और समूर के महिलाओं का प्रेमेंट हुआ है और ना ही पूरी की पूरी वियस्ता में जिस प्रकार का उठान का हालत है ना वहाँ गाय है, ना वहाँ पानी के विश्ता है, ना वहाँ किसी प्रकार की विश्ता का लाखो करोडों रुपिया खर्श करने के बाद सारे गुठान ध्वस्त हो गए हैं पूरी तरीके से